किताबें पढ़कर आईएएस बने कमिश्नर शिवलिंग पर जल चढ़ाने जाते हैं और चप्पल उतारना भूल जाते हैं। ये बात सभी की समझ से परे है, मगर उज्जैन संभाग के कमिश्नर संजय गुप्ता का चप्पल पहनकर जल चढ़ाते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसकी सफाई में वो कहते हैं कि गलती से हो गया।
जो काम गलती से भी गलत नहीं होना चाहिए, वो काम उज्जैन संभाग के कमिश्नर ने कर दिया। जी हां, एक वायरल वीडियो में वे महादेव मंदिर में चप्पल पहनकर भगवान शिव की शिवलिंग पर जल अर्पित करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं उनके साथ जो दूसरे लोग खड़े हैं, उनके पैरों में चप्पल नहीं है, वे नंगे पांव शिवलिंग पर जल चढ़ा रहे हैं। वीडियो देखकर लोगों ने जब कमिश्नर संजय गुप्ता को ट्रोल करना शुरू किया और हंगामा मचाया, इतना ही नहीं, लोगों ने सोशल मीडिया पर कमिश्नर से माफी मांगने तक को कह दिया। जब लोगों ने कमिश्नर संजय गुप्ता से माफी मांगने का दबाव बनाया तो कमिश्नर संजय गुप्ता ने कहा कि भूल से ऐसा हो गया था, जैसे ही पता चला तो तुरंत चप्पल उतार दी। अगर इससे किसी की भावना आहत हुई हो तो माफी मांगता हूं। लेकिन सवाल यह उठता है कि वे मंदिर में चप्पल पहनकर पहुंचे कैसे? अब आपको बता दें कि मुद्दा क्या है। दरअसल शनिवार को जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत शिप्रा नदी के रामघाट पर सफाई अभियान चलाया गया था। इस अभियान में जनप्रतिनिधियों के अलावा अधिकारी भी शामिल हुए थे। सफाई करने के बाद सभी ने महादेव मंदिर में पूजा अर्चना की। इसी दौरान कमिश्नर गुप्ता ने चप्पल उतारे बिना ही शिवलिंग पर जल चढ़ाना शुरू कर दिया। लोगों और स्थानीय नेताओं ने कहा है कि संभाग के सबसे बड़े अधिकारी ने चप्पल पहनकर जल चढ़ाया है। ये हिंदू धर्म और संस्कृति का अपमान है। इतने बड़े अधिकारी का ऐसा करना असहनीय है।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।